Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी emergency के टाइप्स। जैसे कि emergency तो मैं आपको बता चुकी हूँ पहले ही। अब emergency होती कितनी टाइप की हैं, हम कितनी टाइप की emergency की प्लानिंग करके रखते हैं, उनके बारे में बताऊंगी। अब देखिए, जैसे कि emergency है, अब अपन किसी भी वर्क प्लेस पे हैं तो उसमें emergency दो तरह की रहेंगी, एक on-site emergency, एक off-site emergency. ठीक है, मतलब on-site मतलब हुआ कि आप किसी भी जगह पर वर्क कर रहे हैं, वहाँ पर आपने वहाँ उस जगह पर अपनी emergency planning कर रखी है कि अगर आग लगी तो आपको ये करना है, अगर कोई एक्सीडेंट हुआ तो आपको ये करना है, इस नंबर पर फ़ोन करना है, ये आपकी on-site emergency plan हो गया। पर आपके यहाँ किसी काम होने से बाहर वालों को हार्म होना, वो कहलाता है off-site emergency. उनके लिए आपने क्या किया है, जैसे कि मान लीजिए इन केस आपके यहाँ से कोई भी गैस लीक हो गई और उससे आपके on-site के साथ साथ off-site यानी कि जो आपका आसपास का environment है उसको हार्म हो सकता है, ठीक है, तो उसके लिए आपने क्या प्लानिंग की है। तो इस तरीके से दो तरह की प्लानिंग आपकी करी जाती हैं, on-site emergency और off-site emergency. ठीक है, तो इसमें भी यही बताया गया है emergency क्या है। Emergency एक ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे हमें जल्द से जल्द स्टेप लेना होता है। ये अचानक से आ, हो जाने वाला एक एक्सीडेंट, उसे emergency कहते हैं। दो तरह की emergency होती है, on-site emergency और off-site emergency. ठीक है, on-site emergency जो है उसमें क्या है, जहाँ अपन वर्क प्लेस पे जहाँ भी काम कर रहे हैं उसे कहते हैं on-site, site पर होने वर्क होने वाले वर्क के लिए emergency. और जो off-site emergency है वो कहलाता है आपके होने वाले काम से कोई भी environment को हार्म होना, वहाँ के पीपल को हार्म होना, उसे कहते हैं off-site emergency. तो इस तरीके से दो तरह की emergency पर काम किया जाता है और इनके लिए स्टेप्स बनाए जाते हैं, प्लानिंग की जाती है कि अगर ऐसी सिचुएशन होगी तो हमें क्या करना है, हमारे क्या emergency numbers हैं, हम कैसे कॉल करेंगे, अगर ये चीज़ हुई तो हम किस तरीके के स्टेप लेंगे, हम कैसे किसी पर्सन को फर्स्ट एड तक प्रोवाइड करेंगे। ये सारी चीज़ें emergency planning के वक्त पर हम करते हैं। ठीक है, अब ये देखिए इस तरीके से on-site emergency planning की जाती है, साथ ही off-site emergency planning भी करी गई है। ठीक है, तो क्या होता है उसमें इस तरीके से आप प्लानिंग करेंगे, इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए आपको इस तरीके की प्रॉब्लम हुई है, रेडियो रूम तक ये पहुंचनी चाहिए बात, सारे एरिया में इस बात का पता होना चाहिए, फर्स्ट एड प्रोवाइड करना, ठीक है, एम्बुलेंस है उन लोग को ले जाना, ये सारी आपकी on-site और off-site planning की पूरी स्टेप्स होती हैं। ठीक है, पूरे पॉइंट्स होते हैं कि आप इस तरीके से उस उस सिचुएशन में वर्क करेंगे।
अब क्यों ज़रूरी हुई है इमरजेंसी? ऑन साइट समझ में ऑफ साइट क्यों ज़रूरी हुई? क्योंकि क्या होता है, बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं जो कि आसपास की इंडस्ट्रीज से होने वाले हार्म से इन्वायरमेंट हार्म होता है। तो क्या होता है, उनके लिए कौन काम करेगा? अब हुआ आपके यहाँ से, अब जो बाहर के इंसान हैं, एनिमल्स हैं, इन्वायरमेंट है पूरा का पूरा, वो तो हार्म हो रहा है ना, अब इसका ज़िम्मेदार कौन होगा? तो इसीलिए क्या होता है, as per rules factory act के अकॉर्डिंग आप अगर factory में हैं तो आपको इमरजेंसी प्लानिंग जो आप कर रहे हैं उसमें दो तरीके की प्लानिंग की जाती है, ठीक है, जिससे कि क्या हो, कोई भी जो भी है इंसान बाहर के, उनको इस तरीके की चीज़ों से कोई हार्म ना हो, ठीक है। मान लीजिए आपके यहाँ का कोई भी हार्मफुल वेस्ट जो है वो आपने रिवर में थ्रो आउट कर दिया, तो क्या होगा, पूरी रिवर ख़राब होगी, इससे हार्म होगा ना सभी का। तो ऐसी चीज़ें नहीं करनी है। इसीलिए क्या होता है, ये क्या है, अपन को उसका एनवायरनमेंट का ध्यान रखना, ये लीगल कंप्लायंसेस में आता है। उसके बाद अगर कोई भी इमरजेंसी हो रही है तो क्या आप क्या एक्शन ले रहे हैं उन लोगों के लिए, अपनी ऑन साइट के अलावा ऑफ साइट के लिए क्या एक्शन ले रहे हैं, इसलिए इस तरीके की प्लानिंग की जाती है। ये देखिए डिज़ास्टर मैनेजमेंट प्लानिंग तरीके का बताया गया है, इसमें ऑन साइट प्लान और ऑफ साइट प्लान दोनों बताए गए हैं। ऑन साइड में सिर्फ उन लोग के लिए काम करना जो कि इनसाइड है, कंपनी के इनसाइड है, वर्कर्स के लिए ओनली, ठीक है, वर्कर्स ओनली इसमें लिखा है, वर्क्स ओनली, ठीक है, इन्वायरमेंट के वर्क्स इंसिडेंट जो भी हो रहे हैं वर्क के लिए, ठीक है। और इसमें क्या बताया गया है ऑफ साइड में कि आउटसाइड वर्क्स ओनली के लिए ही है, ठीक है। इनसाइड मतलब जो आपके यहाँ होने वाले काम हैं उनके लिए, आउटसाइड मतलब जो ऑफ, ऑफ साइड हैं, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, दोनों चीज़ें मेंटेन करके रखना बहुत ज़रूरी है। इनसाइड, इन इनसाइड में क्या है, ऑन साइड आपके जो इमरजेंसी प्लान है वो तो आपका मेंटेन्ड है ही, ऑफ साइड में भी एक वेल प्लान्ड होना चाहिए आपकी इमरजेंसी प्लानिंग, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अपनी जगह को सेफ़ रख सकते हैं, आसपास के होने वाले एक्सीडेंट्स को भी रोक सकते हैं, अपने एरिया में अच्छे से अच्छी इमरजेंसी प्लानिंग आप कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो कंपनी है उससे होने वाले कोई भी एक्सीडेंट्स की लिस्ट इंक्रीज़ ना हो, आप अच्छे से अच्छी फैसिलिटीज़ उन्हें प्रोवाइड करा सकें अपनी कंपनी के वर्कर्स को, साथ ही आसपास की जगहों को भी आप सेव कर सकें, इसीलिए ये इमरजेंसी प्लानिंग बहुत ही ज़्यादा काम आती है, ठीक है। और साथ ही इनकेस अगर कोई भी ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो रही है तो आपको एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना पड़े, इस वजह से ये प्लानिंग पहले से ही रहती है कि ऐसा ना हो कि तुरंत ऐसा एक्सीडेंट हुआ और आपको समझ ही नहीं आ पा रहा है अभी क्या करना है। तो इस तरीके की प्लानिंग पहले से ही बनी रखी रहती है कि इस तरीके की सिचुएशन में हमें ये करना है, ठीक है। उनको फर्स्ट एड प्रोवाइड कराना, उनकी बाकी सारी चीज़ें आपको मेंटेन करना, आपके इमरजेंसी नंबर्स आपको बना के रखना कि अगर प्रॉब्लम होती है तो इन नंबर पे कॉल करने पर जल्दी हेल्प मिलती है, ठीक है? तो ये सारी चीज़ें रिलेटेड हैं एक्सीडेंट होने से, कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन क्रिएट होने पे। मान लीजिए अगर आपकी इंडस्ट्री में आग ही लग गई, अगर fire हो गई है, आग लग गई है, तो उस समय पे आपको क्या करना है, उसके लिए भी एक emergency plan है कि आपको अलार्म लगाने हैं, ये करना है वो। और साथ ही इस emergency plan से जो भी आपके आसपास कोई आ, कोई भी विलेज है या जो भी चीज़ें हैं उनको भी अवेयर कराना कि इस तरीके की सिचुएशन है, ठीक है। तो इसमें क्या है, आप दोनों चीज़ों को सेव कर सकते हैं, अपनी जगह को भी और आपके आसपास की जगह को भी, ठीक है। तो आज मैंने आपको on-site और off-site emergency plan के बारे में बताया कि आपको इस तरीके से प्लानिंग करने पे आप अपनी जगह को सेफ रख सकते हैं, आसपास की जगह को सेफ रख सकते हैं, एनवायरनमेंट को भी सेफ रख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। जब भी आप emergency plan क्रिएट करते हैं, बनाते हैं, तो उसमें on-site off-site दो तरीके के emergency plan बनते हैं, दोनों अलग अलग चीज़ों के लिए काम करते हैं। उसमें पर करना आप ही को है ये emergency plan बनाना, क्योंकि आपकी इंडस्ट्री है, जितना वो सेफ़ रहेगी, जितना आसपास का एरिया सेफ़ रहेगा, उतना ही वो सेफ़ रहेगी। तो आज ये मैंने आपको बताया इसके बारे में, on-site और off-site emergency के बारे में। So thank you.